सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। बेल आइकन दबाना ना भूलें।
गौतम नारी श्राप बस उपल देह धरि धीर, चरण कमल रज चाहती कृपा करहो रघुवीर। गौतम नारी श्राप बस। मार्ग में एक आश्रम मिला है जिसमें एक शिला है, वो सुबुक सुबुक कर रही है। शिला शिला में से सांसें बाहर ऊपर नीचे हो रही हैं। आश्चर्य की बात थी, देखकर सभी लोग दंग रह गए, आखिर ये संभव कैसे है? शिला भी ऐसे रो सकती है क्या? लेकिन शिला रो रही थी और उस वेदना को भगवान राम ने जाना। भगवान राम ने तुरंत गुरुवर से कहा, गुरुवर ये आश्रम किसका है? गौतम जी का आश्रम है। यहाँ कोई दिख नहीं रहा, ना चिड़िया ना पत्थर ना ये वो ना इंसान, कोई नहीं है यहाँ तो। बोला हाँ, क्यों नहीं है? बोला वो यहां से चले गए, अपनी पत्नी को श्राप दे दिया। अरे कहाँ है उनकी पत्नी? गुरुदेव वो कहते हैं आओ मेरे साथ। और श्री विश्वामित्र जी एक शिला के पास ले जाते हैं जिसमें से सिसकियों की आवाज आ रही थी, पत्थर हो गई थी वो। अब यहां पत्थर होने के दो दर्शन हैं, ध्यान दीजिएगा। पत्थर होने के भी यहां दो दर्शन हैं। ये पत्थर का मतलब क्या है? पत्थर का मतलब तो एक शिला लिखा है, उसमें शिला बन गई। दूसरा, इतनी बड़ी गलती करने के बाद पश्चाताप की अग्नि और राम के इंतजार में मानो वो जम सी गई थी, मानो वो सब कुछ भूल चुकी थी, मानो वो तब से बैठी थी, अपनी जगह से हिले नहीं थी, वो पाषाण हो गई थी। उसको देख के नहीं लगता था कि ये कभी हिलेगी। बस यही तो वो पथरा जाना है जिसकी चर्चा है। लेकिन अगर ऐसी कई स्थिति हमारी भी हो गई और ऐसी कई घटनाओं से हम भी गुजर रहे हैं, तो हमें सिर्फ एक अपने राम को अपने आप को सौंपना है। मेरे राम, हे मेरे राम, और राम कृपा कर देंगे, ये भी तय मान के चलना, राम कृपा कर देंगे, क्योंकि राम बहुत दयालु हैं, राम बहुत कृपालु हैं। राम वो दर्शन है जिसको समझने के लिए जीवन चाहिए, उनके चरणों की ओर का जीवन चाहिए, चरणों में बैठने के लिए चाहिए। यही वो दर्शन है।